हेलो दोस्तों, मैं Ramesh Chopra आप सबका अपने YouTube चैनल पे एक बार फिर वेलकम करता हूं। आज मैं आप सबके साथ कुछ ऐसे पॉइंट्स डिस्कस करने जा रहा हूं जिनको अच्छी तरीके से समझ के आप अपनी बैटिंग को घर में बैठ के ही इम्प्रूव कर सकते हैं, या वो बच्चे जो एकेडमी जाना अफोर्ड नहीं कर पाते, या वो बच्चे जिनके आसपास एकेडमी है नहीं, या वो बच्चे जो जिनके लिए कोचिंग अवेलेबल ही नहीं है, या उनके एरिया में कोई अच्छी एकेडमी, अच्छा कोचिंग सेंटर या कोई कोच है नहीं, वो अगर इस वीडियो को अच्छी तरीके से देखेंगे तो वो समझ सकते हैं। मैं इतना जानता हूँ इतने सालों की कोचिंग के बाद कि क्रिकेट की कोचिंग लेना आसान नहीं है, ये थोड़ा मुश्किल है, एक्सपेंसिव गेम है, सामान महंगा है, फीसेस महंगी हैं, एकेडमी में जाने आने का खर्चा ज़्यादा है, ट्रांसपोर्टेशन में बहुत खर्चा लगता है। तो इसलिए आप ये वीडियो को ध्यान से देखें शुरू से लेकर आखिर तक। आपके लिए बहुत कुछ है इस वीडियो में सीखने के लिए कि हम घर बैठ के बैटिंग कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं। आज मैं आप सबको चार पॉइंट्स बताने वाला हूं जिनको करके आप अपनी बैटिंग को घर में बैठ के बिना किसी कोच की हेल्प के, बिना किसी गाइड की हेल्प के खुद ब खुद अपने आप को ट्रेन कर सकते हैं। वो चार पॉइंट हैं। पहला है शेडो प्रैक्टिस, दूसरा है हैंगिंग बॉल, तीसरा है टी कोन पे रखी हुई बॉल को हिट करना, और चौथा है बॉल के ऊपर बैट को टैप करना। ये चार चीज़ें अगर आप ध्यान से कर लेंगे तो मेरा यकीन मान के चलिए कि आप अपने आप को किसी भी कंपटीशन के लिए तैयार कर लेंगे। अगर आपके घर के आसपास कहीं भी छोटी मोटी प्रैक्टिस होती है या एक ग्रुप पाँच छः सात लड़कों का मिलके आप कहीं किसी पार्क में किसी खुली जगह पे प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो आपको इस इन ड्रिल्स के द्वारा, इन ड्रिल्स को करने के बाद बहुत फ़ायदा हो सकता है, अपने आप को कंपटीशन के लिए आप तैयार कर सकते हैं। तो हम शुरू करते हैं ड्रिल नंबर एक। किसी भी शॉट को हम शेडो प्रैक्टिस कैसे कर सकते हैं। इसमें वर्टिकल बैट, हॉरिजॉन्टल बैट, कोई भी शॉट हो आप उसकी शेडो प्रैक्टिस कर सकते हैं। जैसे मैं ले रहा हूं back to bowler straight drive front foot का। ये दो ड्राइव खेले मैंने। पहला ड्राइव मेरा फुल फॉलो थ्रू का था, दूसरा मेरा चेक ड्राइव था। इनको फिर देखिए आप, ये straight drive full follow through का है, ये स्ट्रेट ड्राइव चेक का है। ऐसे ही आप square cut, pull, sweep, lofted shot, defence, flick, front foot, back foot, हर शॉट की शैडो प्रैक्टिस आप ऐसे ही कर सकते हैं। हमारी दूसरी ड्रिल है हैंगिंग बॉल, हम उसको देख लेते हैं। एक स्टिंग के साथ ये एक रस्सी है, उसके साथ हमने बॉल को टाई किया हुआ बॉल कैसे टाई किया है, यहाँ देखिए होल है, ये होल बॉल के दूसरी तरफ यहाँ निकल रहा है, उसमें हमने रस्सी को डाल के नीचे ऐसे नॉट बांध के हमने इसको लटका लिया। ये आपके पास तकरीबन तकरीबन ये जो हाइट है ये 10 फुट के आसपास की हाइट है। इसको करने के लिए आपको क्या ज़रूरत है, आपको तीन बैम्बू की ज़रूरत है। एक थोड़ी सी खुली जगह हो, तीन बैम्बू में एक बैम्बू आप ऐसे वर्टिकल लगाएंगे ऊपर तक, दूसरा बैम्बू जैसे ये पोल जा रहा है ऐसे वर्टिकल लगाएंगे, और तीसरा बैम्बू ऊपर हॉरिजॉन्टल आ जाएगा। उसके सेंटर पे आप ये स्ट्रिंग, ये रस्सी बांध सकते हैं। ये हैंगिंग बॉल की आपकी प्रैक्टिस है। अगर आप हैंगिंग बॉल प्रैक्टिस करेंगे तो फ्रंट फुट, बैक फुट आप वर्टिकल बैट शॉट अपने बहुत अच्छे कर सकते हैं। इसकी दो ड्रिल है, मैं आपको करके दिखा रहा हूँ। एक हमारी नॉर्मल हिटिंग होगी हैंगिंग बॉल की, जिसमें हम फ्रंट फुट के शॉट खेल लेंगे, बैक फुट के शॉट खेल लेंगे। और दूसरी हमारी एडवांस स्टेज है जिसमें हम अपने स्टांस पोजीशन से फ्रंट फुट ड्राइव खेलेंगे, बॉल वापस आएगी तो वापस अपने स्टांस में आएंगे, तो फिर हम बैक फुट ड्राइव खेल लेंगे, फिर स्टांस में वापस आएंगे, फिर हम फ्रंट फुट ड्राइव खेल लेंगे। ऐसे करके हम इसको बार बार करेंगे। आप दोनों ड्रिल को ध्यान से देखिए। आपको बॉल से कंफर्टेबल दूरी पर रहना है। जैसे आप एक अपना स्ट्राइड बाहर निकलता है, आपका एक पैर बाहर निकलता है, एक स्टेप बाहर निकलता है, उतना ही दूर आपको रहना है बस। इससे पहले हम सेकंड ड्रिल शुरू करें इसकी हैंगिंग बॉल की। आपको ये देखना बहुत ज़रूरी है कि जो बॉल की हाइट है ग्राउंड लेवल से, ये चार से लेके छः इंच आठ इंच के आसपास होनी चाहिए। ये देखिए इतनी ही है, ये चार से लेके छः आठ इंच ऊपर ही है। कम से कम चार इंच और मैक्सिमम आठ इंच यह होनी चाहिए, ताकि आपकी बॉल को जब हिट हो, ये बॉल प्रॉपर जैसे बॉल रिलीज होती है उस हिसाब से आपके पास आए, आपको फीलिंग वही मिले। यह है नेक्स्ट ड्रिल हमारी। टी कॉन के ऊपर बॉल है और आप इससे अपने एक स्टेप दूर खड़े होंगे, जहां पे आपका सीधा पैर आराम से निकले बॉल की लाइन की तरफ और बॉल को आप हिट करेंगे। आपको ये देखना है कि जैसे बॉलर बॉल डाल रहा है, यही सोचना है कि ये टी कॉन नहीं है, बॉलर बॉल डाल रहा है और आप हिट कर रहे हो।
हमारी नेक्स्ट ड्रिल है जिसमें हम बॉल को बैट पे टैप करेंगे। खाली ये बॉल को फोकस करते रहो, बॉल की फील करो। नया बॉल है, अगर आपका मैच है अगले दिन तो आपको नए बॉल की फील भी हो रही है, वुड का और लेदर का साउंड भी आ रहा है और आप टैप भी कर रहे हो, आपकी फोकस भी बन रही है। सबसे ज़्यादा होता है आई इन होना, सबसे ज़रूरी होता है बॉल को फील करना। आप बैट पे फील कर रहे हो, इसको आप लगातार टैप कर सकते हैं। अब हमें घर में अपने आप को बैटिंग के लिए ट्रेन करने के लिए जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत है आप उनको देख लीजिए। एक ये टी कोन है जो चार इंच की इसकी तकरीबन हाइट है। मेरे हाथ में पुरानी लेदर बॉल है, इससे पुरानी होगी चलेगा। मेरे हाथ में दो नई बॉलें हैं, अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं नई बॉल ख़रीदिए। वो इसलिए अगर आपका मैच रेड बॉल से है तो आप इसकी फील ले सकते हैं बैट पे जब टैप करेंगे। और अगर आपका मैच वाइट बॉल से है तो बैट पे टैप करके इस बॉल की फील ले सकते हैं। एक है आपके पास टेनिस बॉल। टेनिस बॉल इसलिए ज़रूरी है, अगर घर में आपका कोई बड़ा, आपका कमरा छोटा है, वो आपको अंडर आर्म फीड करता है, आप उसको हिट करें तो इससे कोई नुकसान नहीं होगा, इसलिए आपको टेनिस बॉल की ज़रूरत है। टेनिस बॉल भी आपके पास पुरानी हो चलेगी। इतनी जगह हो कि आप हैंगिंग बॉल कर सकें, उसके लिए आपको इस रस्सी की ज़रूरत है और एक बॉल पुरानी जिसमें छेद किया, जिसमें पहले कहा था, तीन बैम्बू के साथ, दो वर्टिकल और एक ऊपर हॉरिजॉन्टल। ये सामान हमें चाहिए। सबसे बड़ी बात जिस चीज़ की आपको ज़रूरत है वो है आपके अंदर की desire. अपने आप को बिल्कुल ऐसा महसूस मत करिए कि आपके साथ कोई नहीं है। अगर आपकी desire आपके साथ है, मेरे बात का यकीन करिए, जुनून आपका आपके साथ है, आपको रोकने वाला कोई नहीं है। ये कभी मत सोचिए कि आपको फैसिलिटी नहीं मिल रही। पिछले चालीस साल से भी ऊपर का मेरा एक्सपीरियंस है एज कोच। बहुत बच्चे ऐसे आए जो ये समझते थे कि हम कुछ नहीं कर पाएंगे, हमारे पास फैसिलिटी नहीं है, पर उन्होंने एक जुनून के साथ एक अपना एम पकड़ के इतनी मेहनत की कि वो क्रिकेट के दम पे ही अपनी ज़िंदगी बना गए। उसमें से कुछ रणजी ट्रॉफी खेले, कुछ और बड़ी क्रिकेट खेले, कुछ को क्रिकेट के बेस पे ही नौकरी मिल गई और आज वो अपनी ज़िंदगी अच्छी काट रहे हैं। इसलिए मायूस मत होइए, ऐसा हेल्पलेस अपने को कभी मत सोचिए कि हमारे पास पैसा नहीं है, हम गरीब घर से हैं, हमारे पास कोचिंग नहीं है, कोच नहीं है, सेंटर नहीं है, एकेडमी नहीं है। कोई ऐसा सोचने की ज़रूरत नहीं है।
आप जिस पे भी भरोसा करते हैं उसको फॉलो करें, उसकी टेक्निक को फॉलो करें और वो टेक्निक जो भी है बैटिंग की, आंखें बंद करके उसको विजुअलाइज करें। जितनी ड्रिल मैंने आपको बताई हैं, जहां पे शेडो प्रैक्टिस थी, हैंगिंग बॉल थी, टी कोन के ऊपर रखी हुई बॉल को हिट करना या टैप करना, इन सब को विजुअलाइज भी करेंगे तो ये सारी प्रैक्टिस आपके दिमाग में फिट हो जाएगी, सेव हो जाएगी। और जितना आपके दिमाग में सेव होगी उतना आपका सबकॉन्शियस माइंड एक्टिव होगा, वो काम करेगा और उतने ही आपकी बैटिंग में निखार आना शुरू हो जाएगा। मुझे उम्मीद है उन सब बच्चों के लिए जिन बच्चों के पास वो फैसिलिटी नहीं है जो दूसरे बच्चों के पास होती है, जैसे एकेडमी में नहीं जा पाते, पैसा नहीं है कहीं और नहीं जा पाते, घर में ही वो कैसे अपने आप को ट्रेन करें, इसके ऊपर ये वीडियो उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, आपके काम का है, तो इसको लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। वो व्यूअर्स जो इस वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल के साथ आज पहली बार जुड़ रहे हैं, उन सब से मेरी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मेरे साथ बने रहने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। गॉड ब्लेस you all. मन लगा के मेहनत करें, जुनून को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें।